इस गुड़ मॉर्णिंग तो लोफ यू देखिए हम लोग अब स्टार्ट करते हैं वर्क डन इन आइसो थर्मल प्रोसेस में वर्क डन की कैलकुलेशन कैसे की जाती है जब हम यह प्रोसेस करेंगे तो इसमें कितना वर्क होगा इस प्रोसेस के दुरान जैट हाओ वी कैलकु मतलब क्या था जिसमें टेंपरेचर क्या रहता है कॉंस्टेंट रहता प्रेशंट वोल्यूम चैंज हो सकते हैं लेकिन टेंपरेचर क्या रहेगा इसके साथ फर्स्ट लोफ थर्मोडेमिक्स से हमने यह स्टड़ी किया विदा हीट गिवन to the system is utilized in two ways in increasing its internal energy and doing some work लेकिन इसमें क्या होगा अगर temperature ही change नहीं हो रहा तो internal energy में भी change नहीं होगा अगर temperature change नहीं हो रहा तो internal energy में भी change नहीं होगा तो इसका मतलब हम जो भी heat energy देंगे वो सिर्फ किसमें utilize होगी only in the work done so this is explained through the first law of thermodynamics इसको हमने isothermal process को हमने explain किया किसकी help से first law of thermodynamics से अगर दोनों ही positive हैं तो इसका मतलब क्या है कि हम system को heat energy दे रहे हैं और system work done कर रहे हैं और system work done कर रहे हैं और अगर दोनों को ही negative लिख दूँगा मैं तो इसका meaning क्या होगा इसका meaning यह होगा कि हम system पर work कर रहे हैं और system उस heat energy को क्या कर रहे है लोस्ट कर रहे है उसकी heat energy क्या होती जा रहे है उसकी heat energy कम होती जा रहे है मतलब internal energy कम हो लिए है ओके तो यह बताता है expansion को जब हम heat energy देंगे तो work done होगा piston ऊपर की तरफ जाएगा और gas फैलना शुरू हो जाएगी expand होना शुरू हो जाएगी तो यह expansion को बताएगा यह compression को बताएगा मैंने बोला ना मैंने system पर work किया तो system पर work कैसे करूंगा मैं piston को करके पिस्टन को compress करके नीचे की तरफ ला करके तो जब मैं पिस्टन को downward direction में लाओंगा gas जो है वो compress होगी compress होगी तो volume decrease हो जाएगी और volume के decrease होने का मतलब है यह change in volume negative आएगा change in volume negative होगा तो work done भी negative होगा so this statement is giving that there is an expansion in the isothermal process and this statement is giving that there is an compression in the isothermal process process और यह जो process है यह कैसी process होती है तो अंसर है isothermal process एक slow process होती है आप expansion करें या compression करें लेकिन आपको slowly करना पड़ेगा दीरे दीरे करना पड़ेगा क्योंकि आपको क्या constant रखना है ख्यान होगा कि जब मैंने इसको compress किया था यह piston है जब मैं इसको downward direction में push करूँगा तो यह piston इस जगा पर आ जाएगा लेकिन इस system का temperature बढ़ जाएगा उससे compression करने से particle fast moving हो जाएगे हम जो work done करेंगे उससे इसकी internal energy बढ़ जाएगी तो हमें इसकी energy को दुबारा से पहले जितना करना है पहले इसका temperature 20 degree Celsius था जैसे compress किया temperature 24 degree Celsius होगा अब हम इसको ठंडा होने देंगे यह heat energy को surrounding में radiate करेगा कैसे radiate करेगा क्योंकि इसकी wall conducting walls हो दीरे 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 ठंडा होगा फिर से इसका temperature 20 degree Celsius हो ज प्रेशन करेंगे फिर रुख जाएंगे फिर इसको ठंडा होने देंगे क्योंकि हमें क्या constant रखना है temperature constant रखना है इस सब बाते हमने कल स्टेडी की थी अब हम देखते हैं कैसे calculate कर सकते हैं आइसो थर्मल प्रोसेस में work done कैसे calculate कर सकते हैं तो मैं आपको expansion की help से work done calculate करके बताता हूं हम ऐसा मानेंगे कि हमारे पास एक container में एक gas है जिसको हम लोग heat energy supply करने से piston upward direction में जा रहा है मतलब कि expansion हो तो यहां पर इसको मैं लिखता हूं कि डाइग्राम से भी बता रहे तो इस पॉजिशन पर है यहां पर यह पार्टिकल से जैसी हम इसको heat energy प्रोवाइड करेंगे with the help of burner burner की help से या किसी भी source की help से हमने इसको heat energy प्रोवाइड की यह पिस्टन फॉजिशन से second position पर आ जाएगा इस जगहां पर आ जाएगा मिया ग्यां तो क्या होगा यहां पर को आंसर है एक्सपेंशन हो रहा है और इस जगहां पर वल्युम थी वी जब पिस्टन यहां जायएगा तो वल्यूम हो जायगी थी भी टू अ वितनी वॉल्यूम occupy कर रखें तो इसको मैं statement में लिखता हूं इसको मैं statement में लिखता हूं डाइग्राम में लिखेंगे क्योंकि हमें calculation करके बताने हैं कि work done कैसे calculate होगा यहां पर अब देखिए piston इस position से इस position तक जा रहा है तो इतना displacement कर रहे हैं displacement कर रहा है और यहां और यह पार्टिकल फोर्स लगा रहे हैं अपकोर्ड डारेक्शन में फोर्स लगने की वज़े से यह पिस्टान यहां से यहां आ गया फोर्स इंटू displacement work done और उस वर्क को हम यूटिलाइज कर सकते हैं किसी भी तरह से अच्छा पहले calculation रिखे क्या होगी let the gas is expanding जैसा कि मैंने डाइग्राम में बता है let the gas is expanding from initial volume B1 from initial volume B1 to final volume B2 to final volume B2 कोई gas है वो expand हो रही है initial volume B1 से final volume B2 तक then the work done मैंने आपको एक integration का formula बताया था इसके लिए the work done is written as W is equal to integration from B1 to B2 this is the limit of integration यह इसकी limit है P dot dv P dot dv यह हमारा formula का work done calculate करने का अब हम लोग क्या करेंगे यहां पर P की value को put करेंगे from ideal gas equation from ideal gas equation ideal gas equation क्या होती है PV is equal to nRT n नहीं लिख रहे हैं क्योंकि n is one mole यहां पर जो हमने gas ली है इस experiment में वो कितनी है one mole है तो उस case में ideal gas equation क्या लिखी जाएगी P V is equal to RT P V is equal to RT ओके तो यहां से P की value निगाल लिए अगर हम P की value को यहां से calculate करेंगे so it will be P is equal to देखे वी इधर multiply में यहां एगा तो divide में आ जाएगा so it will be RT upon V P is equal to RT upon V तो इस value को हम लोग put कर देंगे equation first में put this value in the equation first equation first में जैसे value put करेंगे so the equation will become W is equal to integration integration from V1 to V2 and P the value of P P की value क्या है RT upon V from the ideal gas equation देखें यहां पर P जो है वो constant है pressure जो है वो constant रहेगा क्योंकि gas जब expand होगी piston जब ऊपर की तरफ जाएगा तो प्रेशर में कोई changes नहीं आएंगे उस case ने लेकिन अभी pressure constant क्यों रहेगा क्योंकि जो piston है हमने उसको free छोड़ रखें वो ऐसा उपर की तरफ जा रहे है और gas expand हो रहे है और particles के बीच के spaces increase हो रहे है तो collisions में time लगेगा ओके तो P की जगहां पर हम लोग क्या put कर सकते है R T upon V तो मैंने R T upon V इस first equation में put कर दिया यहां पर देख लिए इसको मैं लिख दूँगा R T upon V dot dv P की value put कर दिया R T upon V अब इसमें R V constant है 8.31 इसकी value होती है इस एक universal gas constant और isothermal process में क्या constant होगा isothermal process में temperature भी constant होगा तो R भी एक constant है और इस isothermal process में temperature भी constant रहते है तो T भी एक constant है तो इन दोनों constant को integration के बार लिख देते हैं क्यूकि constant का integration तो होगा नहीं तो इनको integration के symbol से हमने बार लिख दिया अब integration करेंगे V1 से V2 तक किसका करेंगे 1 upon V का 1 upon X 1 upon X का integration क्या होता है log X यह मैं यहाँ पर formula लिख देता हूँ integration of 1 upon X is log X कौन सा log जिसका base E होगा log E X ओके तो 1 upon X यह रहा 1 upon V 1 upon V का जब integration करेंगे so the integration will be जिसका integration आएगा log E और यहाँ पर लिखेंगे 1 upon X का log X तो 1 upon V का integration होगा log V और limit लिखेंगे V1 to V2 अब क्या करेंगे upper limit put करेंगे फिर lower limit put करेंगे यह आपने सीखा होगा mathematical operators के अंदर तो सबसे पहले upper limit को यहाँ पर put करेंगे equation देखें क्या बन जाएगी R T log E upper limit लिखेंगे V2 इस V की जगाँ पर क्या लिख देंगे V2 value put कर देंगे फिर आएगा minus minus लगा करके lower limit को put करेंगे lower limit को put करोगे तो यहाद एगा log E V1 so this will the equation अब यहाँ पर भी एक formula लग सकते है log M minus log N यह formula भी हम पहले पढ़ चुके है log M minus log N इसको क्या लिख सकते है log M upon N तो यहाँ पर है log M minus log N इसको क्या लिख सकते है log M upon N लिख सकते है तो next statement देखें क्या बनेगी so the work done will be R T log E V2 upon V1 this is the work done यह हमारी एक equation बन गी यह equation होती है तो इस equation के थूँ हम लोग work done को calculate कर सकते है बस आपको क्या क्या वैलिज पता होनी चाहिए इस equation में आपको सिर्फ उसका temperature पता होना थी यह system का temperature पते 22 degrees Celsius 27, 25 जितना भी है वो यहाँ पर put कर देंगे और क्या पता होनी चाहिए initial volume और final volume final volume है V2 divide by initial volume V1 तो initial और final volume की value put कर देंगे और वो temperature लिख देंगे system का जो temperature constant रहते है isothermal process में तो यहाँ पर temperature initial volume, final volume यह तीनो put करते ही आपको क्या मिल जाएगा work done मिल जाएगा कि वो piston कितना work done करेगा 5 जूल का 10 जूल का 50 जूल का 100 जूल का कितना work done करेगा तो इस equation से find किया जा सकता है इस equation से हम लोग find कर सकते हैं work done अच्छा इस equation को change भी कर सकते हैं फिर से देखिए क्या क्या कि हमने work done calculate करना बड़ा आसान था हमने सिर्फ formula लगाया work done का the work done is written as w is equal to integration from v1 to v2 p.dv p की value put कर दी कहां से put की ideal gas equation से ideal gas equation से pv is equal to rt था तो p is equal to गया जाएगा rt upon v यह value यहां put कर देंगे value यहां put करते ही जो constant है उनको बाहर लिख देंगे r o t constant है इनको बाहर लिख दिया one upon v का integration हो जाएगा log v और limit होगी v1 to v2 तो पहले upper limit लिखेंगे log e v2 इसकी जगा पर v2 लिखेंगे फिर लिखेंगे minus minus लगा करके लिखेंगे lower limit this is upper limit this is lower limit तो lower limit को लिखा जाएगा फिर हमने यहां पर log वाला formula लगा दिया log m minus log n m upon n तो यह v2 log v2 minus log v1 था तो इसको हम क्या लिख सकते हैं log v2 upon v1 लिख सकते हैं तो यह हमारा work done का formula बन गया अब इस formula को और भी change किया जा सकते हैं करना चाहें तो और भी change कर सकते हैं इसको log 10 में भी लिख सकते हैं यह log e है इसका base 10 भी लिखा जा सकते हैं किस से multiply कर देंगे इसको 2.303 ओके तो इसको multiply करते हैं हम लोग और इसको किस में लिख देंगे सिर्फ तो work done is also written as अगर मैं इसको 2.303 से multiply कर दूँ इस equation को तो मैं यहां पर log 10 लिख सकता हूं इसके base में और हमारे पास log 10 की जो tables हैं वो given होती हैं physics की जो books हैं उसमें given है chemistry books में given है log 10 बेस 10 की जो tables है वो given है और formula क्या लिखेंगे वी टू अपॉन गीवा तो ऐसा भी लिखा जा सकता है इसको कि यह तो जन्रल को सिकेल्गूलेशन है लोग इको लॉग 10 लिखने के लिए 2.303 से multiply कर देते हैं तो आप इस equation को यहां तक solve करें तब भी सही है यह लिखें तो यह भी सही है और चेंज करना चाहें तो और भी चेंज कर सकते हैं अच्छा आइसो थर्मल प्रोसेस में equation of state क्या होगी equation of state equation of state होगी boil slow जो हमने last chapter में study की थी PV is equal to constant इसकी state equation क्या होती है PV is equal to constant कैसे पता लगी यह PV is equal to constant इसमें क्या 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 constant है तो answer है number of mall हमने एक mall gas ली थी तो एन की जगह बन लिख देंगे constant सा वो आर की वेली होती है 8.31 आइसो थर्मल प्रोसेस में temperature भी constant रहते हैं तो आर इस एक constant टी इस एक constant तो यह दोनों ही constant है इनकी values चेंड नहीं होगी तो PV is equal to constant यही तो लिखा मैंने PV is equal to constant इस इस दा बॉयल स्टो तो इसकी state equation आइसो थर्मल प्रोसेस की state equation होती है PV is equal to constant मतलब की system में कोई भी changes हो जाए लेकिन उनका pressure और volume का multiplication है उनका जो product है वो हमेशा constant मिलेगा उनका product हमेशा constant मिलेगा पहले pressure P1 था और volume V1 थी बाद में pressure P2 हो गया और volume V2 हो गई लेकिन इनका multiplication कैसा रहेगा इनका multiplication तो constant रहेगा अब क्या हम इसकी help से इस equation को change कर सकते है तो answer है yes यह देखिए P1 V1 is equal to P2 V2 is equal to constant यहां से हमारे पास कुछ नया formula ने वन है हम इस equation को pressure की terms में भी लिख सकते हैं यह volume की terms में लिख हुई है हम इसको pressure की terms में भी लिख सकते हैं कैसे यहां से बनाइए यह रहा relation P1 V1 is equal to P2 V2 तो मैं यहां multiply कर रहे हैं कैसे करेंगे यह V1 इधर multiply में है यहां आएगा तो divide में आजाएगा so here it will be V2 upon V1 और यह P2 इधर multiply में है इधर आएगा तो divide में आजाएगा so it will be P1 upon P2 यह बन गई equation तो V2 upon V1 की जगह क्या लिख सकते हैं P1 upon P2 V2 upon V1 की जगह क्या लिख सकते हैं P1 upon P2 तो यहाँ पर put कर देते हैं यहाँ पर जैसी आप put करेंगे तो एक formula और बन जाएगा वो होगा the work done in the isothermal process in terms of pressure pressure की terms में भी इस formula को लिखा जा सकते हैं तो मैं इस equation को change करने वाल हूँ यहाँ पर लिखेंगे W is equal to 2.303 R T log base then and V2 upon V1 इसकी जगह पर क्या लिख सकते हैं P1 upon P2 तो इट विल बी P1 upon P2 उसमें 2 उपर है और 1 नीचे है इसमें उल्टा होगा इसमें 1 उपर होगा और 2 नीचे आएगा initial pressure इवाइड भाई final pressure इनिशिल प्रेशर डिवाइड भाई final pressure तो यह भी work done का ही formula है कौन सी process में Isothermal process में इस इस व्रग्डन इन दा Isothermal process ओके तो यहाँ तक भी लिख सकते हैं derivation को उसके बाद log base e था इसको base 10 करने के लिए 2.303 से multiply कर दिया यहां पर log based 10 लिख दिया और V2 upon V1 की जगहां क्या लिख सकते हैं P1 upon P2 यह हमने कैसे निकाला state of equation स्टेट equation से यह आप बोल सकते हैं equation of states तो इसकी equation of state actual में boils log ही होती है PV is equal to constant और यह constant कैसे है वो मैंने आपको बता दिया इसके basis पर हम यह लिख सकते हैं P1 V1 is equal to P2 V2 is equal to constant इनका multiplication हमेशा constant रहेगा चाहे process चाहे system किसी भी process से गुज़रे किसी भी process मतलब isothermal process की किसी भी state stage से गुज़रे तो यहां पर हमने इस equation का use करके यह बना लिया तो V2 upon V1 की जगहा P1 upon P2 लिख दिया और यह equation बन दे हैं so work done in isothermal process is calculated by this equation और this equation और this equation और this equation अगर question में pressure गिवन है तो इस equation से solve करेंगे अगर question में initial volume और final volume गिवन है तो इस equation से solve करेंगे और temperature आपको बता रखा होगा यह isothermal process में कौन से constant temperature पे यह process की जा लिए temperature रहेगा constant okay so this is the work done in the isothermal process कि अब हम पढ़ते हैं adiabatic process क्या होती है उसके बारे में सुन लिए अब हम लोग second process को study करते हैं which is adiabatic process इसमें हमने यह पढ़ा था इसका introduction में आपको दिया था इसमें matter और energy दोनों का ही exchange नहीं होगा no exchange of matter and energy with surroundings ऐसी process जिसमें ना तो बाहर से heat energy अंदर आ सकती है और ना अंदर से system के अंदर से heat energy बाहर जा सकती है जैसे कि एक थर्मस होते है कि थर्मस जिसमें हम लोग boiled water को रखेंगे गरम पानी को उगले वे पानी को रखेंगे तो वो काफी समय तक गर्म रहेगा water coolers यूज़ करते हैं जिसमें पानी काफी तक ठंडा रहता है तो वो क्या है वो एक्च्वल में एडियाबेटिक उनकी कौन सी वॉल्स है एडियाबेटिक वॉल्स है जिसमें matter और energy exchange नहीं हो रहे किसके साथ surrounding के साथ ओके तो इसमें हमें एक बात को समझें कि energy exchange नहीं होगी surrounding के साथ अगर energy exchange नहीं होगी surrounding के साथ सो डिक्यू विल बी जीरो एडियाबेटिक प्रोसेस में डिक्यू हीट energy supply to the system is zero हमने क्या किया यहां पर एक सिस्टम बनाया इस सिस्टम के अंदर यह जो वॉल्स है यह सारी की सारी वॉल्स एक बरनर लगा दूं और इसको गरम करने की कोशिश करूं तो क्या नहीं होगा इसके अंदर कोई भी heat energy नहीं जाएगी क्योंकि यहां पर जो वॉल्स लगी है वह एडियाबेटिक वोल्स है यह एडियाबेटिक वोल्स नॉन कंडेक्टिंग वोल्स है मैं जो भी heat energy नूँगा वो इस सिस्टम के energy को वो increase नहीं करेगी मैं यहां पर जो भी heat energy नूँगा वो heat energy इस system की energy को increase नहीं करेगी तो heat energy supplied to the system is zero तो हम लोग system को heat energy दे ही नहीं सकते तो एडियाबेटिक प्रोसेस में क्या याद रखना है dq is equal to zero the heat energy lost by the system और the heat energy supplied to the system is zero जो heat energy हम system को दे रहे हैं यह system अपनी heat energy environment में भी क्या नहीं कर सकता lost नहीं कर सकता so dq is equal to zero अब इसमें dq zero होते हैं तो हम लोग अब इसके basis पर इसको explain करेंगे using first law of thermodynamics using first law of thermodynamics फस्ट लो देखिए अब क्या थी फस्ट लोग होती है the heat energy supply to the system is utilized in increasing the internal energy of the system and doing some work this is the first law of thermodynamics अब adiabatic process में क्या zero होगा तो answer है dq zero होगा अगर dq zero होगा तो यह formula बन जाएगा d u plus dw अब देखिए यहां से दो statement मिलेंगे इस equation से दो statement मिलेंगे और उन दोनों statement के meaning मैं आपको बदाता हूँ क्या होगे सबसे पहला first one अगर dw को मैं उस तरफ लेकर के जाओं यह जो dw है यह positive है अगर मैं उसको उदर लेकर के जाओंगा तो dw हो जाएगा negative तो क्या equation बनेगी पहली तो यह equation बन सकती है कि du is equal to minus dw du is equal to minus dw अब इसका meaning क्या है इसका meaning यह होगा कि जब हम system पर work करेंगे देखे minus dw क्या बताएगा the work is done on the system the work is done on the system तो अगर हम एक container लेंगे जिसकी wall adiabatic walls होंगी और इसका जो किस्टन होगा वह भी adiabatic होगा कि यहां पर हमने एक किस्टन लगाया और इसकी जो वॉल्स हैं वह भॉल्स भी adiabatic है अब इस system में compression करने वाला हूं work done मैं कर सकता हूं work done जीरो नहीं है internal energy भी जीरो नहीं है डीक्यू जीरो है हम system को heat energy नहीं तो मैंने यहां पर इस पर force लगाया downward direction में और मैं क्या करने वाला हूं compression करने वाला compression करने का मतलब है कि मैं system पर work करूंगा यह piston इस position से first position से यहां पर आजाएगा second position पर ओके तो यह piston पहले यहां था फिर यहां आ गया downward direction में आ गया so I am doing the work on the system तो अगर हम system पर work करेंगे तो यू positive है यह negative है लेकिन इसके आगे negative सिंबल नहीं है मतलब कि यह positive है इसका मतलब यह हुआ कि particle fast moving हो जाएंगे और इनकी इसा sudden compression कर दूँगा sudden compression करते ही क्या होगा हम देखेंगे कि इसका temperature rise हो जाएगा पहले इसका temperature 20 degree Celsius था जैसी मैंने sudden compression किया temperature 200 degree Celsius तक चला गया 200 degree Celsius तक temperature increase हो गया ओके तो अब इसका meaning लिख देखे है when work is done on the system देखे dw negative है तो क्या लिखेंगे when work is done on the system the internal energy of the system increases अगर हम system पे work करेंगे तो system की internal energy बढ़ जाएगी मतलब कि उसका temperature बढ़ जाएगा और ऐसा कब होगा जब हम क्या करेंगे जब हम क्या करेंगे compression compression की दोराने सा होगा अब next statement देखिए second statement इससे क्या बनेगी इससे second statement क्या बन सकती है यह du positive है इसको इधर ले जाएंगे तो negative हो जाएगा इसको इधर shift करेंगे इसको इधर shift करेंगे तो इन एक्सपेंशन होगा work done positive का मतलब है system work करेगा the work is done by the system the work is done by the system and there is an expansion of the gas पहले पिस्टन इस जगह पर था हमने इसका temperature measure किया हमने इसका temperature देखा 200 degree Celsius अब यह piston दीरे दीरे ऊपर जाना शुरू हो गया उसका reason क्या है उसका reason यह है कि हमने piston को free छोड़ दिया पहले इसको ऐसा पकड़ करके रखा हुआ था तो यह piston इस position पहले जैसी मैंने इसको free छोड़ा यह piston दीरे दीरे ऊपर जाना शुरू हो गया तो मतलब यहां पर क्या होने वाला है यहां पर होगा expansion और expansion में temperature decrease हो जाते हैं तो यह piston जैसे ही इस position से यहां पर जाएगा फस से second position पर जाएगा तो यहां पर expansion हो जाएगा expansion हो जाएगा तो particles की kinetic energy कम हो जाएगी particles एक दूसरे से दूर दूर हो जाएगे number of collisions कम हो जाएगे इनकी internal energy कम हो जाएगी temperature 200 degree Celsius था बाद में हम not करेंगे कि इसका temperature थोड़ा कम हो चुक है 150 degree Celsius हो गया जब piston इस जगहां पर है तो gas का temperature 200 degree Celsius था मतलब इसके पास कुछ internal energy थी हमने piston को जैसी इस पर फ्री छोड़ दिया हमने इसके उपर जो प्रेशर लगा रखा था उसको कम कर दिया तो धीरे दीरी ये piston ऊपर जाना शुरू हो गया अब कौन वर्क कर रहे है क्या हम piston को उपर लेकर के जा रहे हैं क्या तो answer है no य system वर कर रहे है तो when work is done by the system when work is done by the system then the internal energy of the system decreases then internal energy of the system decreases of the system decreases और ऐसा कब होगा तो answer है expansion के दुरान ऐसा कब होगा expansion के दुरान ऐसा होगा जब गैस वर्क करेगी अगर system वर्क कर रहा है तो वर्क डन पॉजिटिव है अगर system वर्क करेगा तो system की internal energy कम हो जाएगी मतलब system ने अपनी energy खर्च करके पिस्टन को उपर लेकर क्या या particle जा करके पिस्टन से टकराए तभी तो पिस्टन ऊपर की दरफ जा रहा है expansion हो रहा है तो पार्टिकल ने अपनी energy खर्च की अगर पार्टिकल ने अपनी energy खर्च की तो उनकी energy कम हो जाएगी इसलिए डी यू के आगे नेगेटिव लगा हुए यहां पर डी यू पॉजिटिव था क्यूकि जब हम वर्ट करते हैं सिस्टम पर तो सिस्टम की internal energy बढ़ जाती है यहां पर जब सिस्टम वर्ट करता है तो सिस्टम की internal energy decrease हो जाती है अब हम इसमें कुछ equations के बारे में पढ़ेंगे और work done कैसे calculate करते हैं अच्छा इसकी conditions क्या है एडियाबेटिक प्रोसेस की necessary conditions क्या है necessary condition यह है कि heat energy का exchange नहीं होना चाहिए तो इसकी necessary conditions है कैसी walls होनी चाहिए एडियाबेटिक walls system की walls होनी चाहिए एडियाबेटिक walls second यह जो process है वो कैसी होनी चाहिए sudden process यह process होनी चाहिए sudden अचानक से बलत जल्दी से sudden process बोल दो या इसकी बजाए हम लोग बोलेंगे fast process sudden process बोलेंगे या क्या बोल सकते हैं इसको fast process तो expansion जब करेंगे तो पिस्टन को जैसी चोड़ेंगे पिस्टन अचानक से उपर आ जाएगा और उसका temperature कम हो जाएगा मतलब उसकी internal energy कम हो जाएगी और हम जब compression करेंगे तो पिस्टन को अचानक से नीचे दबा देगे जिसक कि यह sudden process करना क्यों जुरूरी है उसका reason यह है कि अगर हम sudden process करेंगे तो system को surrounding में heat exchange करने का time नहीं मिलेगा वो time हम उसको देंगे नहीं अगर हम उसको compress करके छोड़ देते हैं तो धीरे-धीरे वह energy exchange करता है surrounding के साथ लेकिन हम ऐसा नहीं होने देंगे तो आपको यह sudden process करनी ह नहीं fast process करनी है compression करने तब भी fast होगा expansion होगा तब भी fast होगा और दोनों ही cases में क्या हो रहे है जब हम system पे work करेंगे तो internal energy बढ़ जाएगी और जब system work करेगा in this case जब system work करेगा तो उसकी internal energy कम हो जाएगी जिसके आगे negative लगा हुए उसका decrement हो रहे है और जो quantity positive है उसका increment हो अके थैंक यू सो मच